आम आदमी पार्टी की है। पहले वो पंजाब को दोषी ठहराते थे, लेकिन पंजाब से में जब से सरकार बन गई है अब वो केवल हरियाणा को दोषी ठहराते हैं। हमारे साथ खुद एवं वन एवं पर्यावरण मंत्री rao narbir singh जी हैं, उनसे भी बातचीत करते हैं। राव साहब, लगातार जो दिल्ली की मुख्यमंत्री हैं अभी आतिशी, वो पराली के लिए हरियाणा को जिम्मेदार ठहरा रही हैं कि पराली हरियाणा के अंदर जल रही है, इस वजह से जो एयर क्वालिटी इंडेक्स है दिल्ली का आसपास का वो खराब हो रहा है, पंजाब ने बड़ा सुधार किया है, ऐसा वो उनका कहना है। क्या कहना चाहेंगे?
अभी पिछले दिनों माननीय सुप्रीम कोर्ट में इस बात की पैरवी हुई थी और उन्होंने पंजाब सरकार के चीफ सेक्रेटरी वगैरह को फटकार लगाई कि हरियाणा से आप कुछ सबक लो और हरियाणा की राह पे चलो। और पिछले दिनों जो रिकॉर्ड देखा गया उसमें हरियाणा में पराली के केस कम आए, पंजाब में ज़्यादा आए। लेकिन मैं एक बात निवेदन करना चाहता हूं पंजाब और दिल्ली की आम आदमी पार्टी की सरकार से कि इसको राजनीतिक मुद्दा ना बना करके ये लोगों के जीवन के स्वास्थ्य का हमारा खिलवाड़ ना हो। हम इसका एक सॉल्यूशन ऐसा ढूंढें जिससे ये पोल्यूशन कम हो सके और राजनीतिक मुद्दा हम इसे ना बनाएं। सब आपस में बैठ करके इसकी गहन चर्चा करें कि ये आखिर इन दिनों में क्यों होता है और हर साल होता है और बच्चों के स्वास्थ्य पर, आम आदमी के स्वास्थ्य पर इसका बड़ा फर्क पड़ता है। मैंने पिछले दिनों भी डिपार्टमेंट में मीटिंग की, इसकी कोशिश की कि ये पोल्यूशन कम हो, लेकिन अकेला एक हरियाणा इसमें कार्रवाई नहीं कर सकता और कार्रवाई करेगा तो उसका असर भी नहीं होगा, क्योंकि जब तक हम सब बैठ के एनसीआर के लोग इस पर एकमुश्त होकर फैसला ना करेंगे कि प्रदूषण कम हो, तो उस पर एक हमें गहन चर्चा करनी चाहिए। इसको राजनीतिक मुद्दा नहीं बनाना चाहिए। आम आदमी पार्टी जब दिल्ली में सरकार थी तो पंजाब और हरियाणा का जिक्र आप जैसे कहा किया करते थे। जब से आम आदमी की पार्टी की सरकार पंजाब में बन गई तो कुल हरियाणा का कह रहे हैं। ये मुद्दा नहीं होना चाहिए। मुद्दा होना चाहिए लोगों के जीवन का, लोगों के सांसों पर फर्क ना पड़े और एक अच्छा वातावरण हरियाणा और एनसीआर में हो, ऐसी हमें सोच रखनी चाहिए और हरियाणा सरकार इस पर कदम उठा रही है।
ग्रैप 4 लागू कर दिया गया है, वो हरियाणा के भी 14 जिले हैं या दिल्ली है, किस तरह का प्रभाव अब पड़ने वाला है?
देखो, हमेशा हर साल करते हैं हम ये, और अब तो हमने 5 जिलों में हमने स्कूल भी बंद किए बच्चों के लिए, लेकिन ये एक टेम्परेरी फेस है, इसका परमानेंट सॉल्यूशन नहीं है। कभी हम गाड़ियों को बंद कर देते हैं, कभी स्कूलों को बंद कर देते हैं, लेकिन बच्चों की पढ़ाई में भी दिक्कत आती है, सवारी चलने वालों को भी दिक्कत आती है। इसका परमानेंट सॉल्यूशन क्या हो? यदि आने वाले समय में इसी प्रकार एनसीआर में ये होता रहा तो ना तो एनसीआर में कोई उद्योग आएंगे, ना कोई लोग, जो संपन्न लोग हैं वो दिल्ली और आसपास के इलाके को छोड़ के यहाँ से माइग्रेट कर जाएंगे।
दिल्ली देश की राजधानी है, इसका वातावरण अच्छा रहे, पॉल्यूशन ना रहे, ऐसी हमें व्यवस्था करनी चाहिए ताकि आने वाले बच्चों का स्वास्थ्य अच्छा हो सके।
अभी क्या लग रहा है कि केवल राजनीति हो रही है, क्योंकि दिल्ली कभी हरियाणा को दोषी ठहरा देता है, पंजाब के जो नेता हैं वो हरियाणा को दोषी ठहरा देते हैं, आपस में आरोप प्रत्यारोप का खेल चल रहा है।
देखो, मुझे तकरीबन एक महीना होगा, आज 18 तारीख है, 17 तारीख को हमने मिनिस्टर बने थे, मुझे पॉल्यूशन का महकमा भी मिला और मैंने पहले दिन कहा था कि हम किसी दल के ऊपर आरोप नहीं लगाएंगे, इसका समाधान सोचेंगे। ये एक ऐसा विषय नहीं है कि इसमें हम राजनीतिक रोटियां सेकते रहें, ये हमारे लोगों के जीवन के खिलवाड़ का सवाल ना बने और लोगों का स्वास्थ्य ठीक रहे, उस विषय में हम चिंता करेंगे। और बहुत जल्दी इस बारे में हम एनसीआर के लोगों की, मिनिस्टरों की मीटिंग बुलाएंगे, अधिकारियों की भी मीटिंग बुलाएंगे कि आइंदा आने वाले सालों में हर साल पॉल्यूशन का वो AQI बढ़ रहा है, कि इसको नियंत्रण कैसे किया जाए और इसमें राजनीतिक बयानबाजी ना हो।
पराली को कितना जिम्मेदार मानते हैं आप इसके लिए, क्योंकि हर बार दोषी जो है पराली को ठहरा दिया जाता है?
देखो, जहां तक मेरा आकलन है, एक मैंने पिछले 2 साल पहले एक अखबार में भी पढ़ा कि इस पराली का कुल 5 या 6% असर पॉल्यूशन पे पड़ता है और 5-6% ज्यादा नहीं होता।
जी।
और फिलहाल इन दिनों में पराली जलना बंद है। आज के दिन मैं बाई रेल भी गया हूँ, बाई रोड भी गया हूँ दिल्ली और गुड़गांव भी गया हूँ।
अंकित, पराली जलाना एक मसला है, लेकिन अगर संभव हो तो मंत्री साहब ने जो शादी के कार्ड छपवाने पर बयान दिया है, इस पर भी उनका रिएक्शन लीजिए।
तो हमारे गुड़गांव साइड में पराली होती नहीं, लेकिन जीटी रोड के ऊपर पराली होती तो आज से 15 दिन पहले जल रही थी, लेकिन अब नहीं जल रही।
ये बड़ा अलग तरह का पॉइंट ऑफ व्यू है उनका।
और जबकि अब AQI अब बढ़ा है, तो ये अकेले पराली का कसूर नहीं, जो भी हो, मैं कहता हूँ हो सकता क्लाइमेट चेंज का कोई मामला हो, लेकिन इसका सॉल्यूशन साइंटिस्ट बैठ के निकालें कि इस एनसीआर क्षेत्र में ये प्रदूषण ना फैले।
जी। आपने एक और चीज, अलग चीज कही है हट करके कि शादी के कार्ड जो छपवाए जाते हैं वो भी एक पर्यावरण खराब होने का एक जरिया है, वो किस तरह से कहना चाहते
नहीं, मैं चुनाव में भी जब वोट मांगता था, जब भी मैं कहता था कि जो ये पॉलीथीन का हम इस्तेमाल करते हैं, ये सबसे ज्यादा जहरीला धुआं, कोई भी आदमी इस बारे में सोचे और उसे एक पॉलीथीन के बैग को यदि आप पन्नी को आप जलाएंगे तो उसका सबसे जहरीला धुआं निकलता है जो वायुमंडल में घूमता है, और इसको गलने में भी तकरीबन 400 साल लगते हैं, यदि कहीं भी लग जाए तो 16 पीढ़ियां आपकी निकल जाएंगी।
हैं? जी।
दूसरा, एक सर्वे के अनुसार एनसीआर में एक साल में 10 करोड़ शादियां होती हैं। हर लोग कार्ड बांटते हैं, छोटा परिवार 200 कार्ड बांटता है, बड़ा संपन्न परिवार हजारों कार्ड बांटता है। और कार्ड कुछ साल पहले बनवाते थे, अब तो सूटकेस चल गए बड़े बड़े, जिसमें बहुत से सामान, काजू बादाम पिस्ता भी लोग देते हैं। जैसे जैसी संपन्नता ऐसे एनसीआर में छपवाने लग गए। तो मैं मानता हूं कि 7 करोड़ कार्ड है और 3 करोड़ अब सूटकेस छपने लग गए। कितने पेड़ कटते हैं, कितने पेड़ों कटने से ये कार्ड बनते हैं। तो यदि हमारे दुख में हम सोशल मीडिया के जरिए हम मैसेज दे देते अपने संबंधियों को, रिश्तेदारों को, तो फिर सुख का मैसेज हम क्यों नहीं देते? मैंने आज से 5-7 साल पहले दोनों शादियां करी, बेटे की भी बेटी की, मैंने एक भी कार्ड नहीं छपवाया, हजारों लोग आए। तो जब हम दुख में मैसेज पे जा सकते हैं तब सुख में क्यों नहीं? आज आपको जरूरत है, कल मुझे जरूरत है, मैं आपके मैसेज पे जा रहा हूं, आप मेरे मैसेज पे जा रहे हैं। यदि ये चलन होगा तो लाखों पेड़ कटने बच जाएंगे, एक पर्यावरण में एक सुधार आएगा।
बिल्कुल अंकिता, आप देख सकते हैं कि एक सोशल पहल है और उस सोशल पहल के जरिए rao narbir singh ये कहना चाहते हैं कि कार्ड जो छपते हैं, कार्ड जो बनते हैं वो पेपर से बनते हैं और पेपर जो है वो पेड़ कटने से बनता है।
हम्म हम्म
तो कहीं ना कहीं पेड़ ही नहीं कटेंगे तो पेड़ से ही पर्यावरण जो है वो ठीक रहता है।
हम्म हम्म
तो वो कारण है इनका कि शादी के कार्ड ना छपवाने का। एक लॉजिक, जबरदस्त लॉजिक है, लोग समझेंगे, धीरे धीरे समझेंगे, क्योंकि खुद से आदमी उदाहरण सेट करता है और rao narbir singh ने खुद से उदाहरण सेट किया है।
हम्म हम्म
खुद के जो बेटे की शादी हुई थी, बेटी की शादी हुई, उसमें एक भी कार्ड नहीं छपवाया गया।
हम्म
तो ये कहीं ना कहीं एक अपने आप में एक उदाहरण सेट करने की बात है और उसी उदाहरण को वो हर जनसभा के अंदर कहते हैं, हर जब चुनाव में गए थे तब भी कहते हुए नजर आए थे और अभी भी जब अब खुद पर्यावरण मंत्रालय उनको मिल गया है तब वो ये बात कहते हुए नजर आ रहे हैं।
हम्म
जी
यानी कि अंकित, पेड़ काट कर बनने वाली हर चीज को अगर अवॉइड किया जाए, अननेसेसरी इस्तेमाल ना किया जाए, तो जिस तरीके से पर्यावरण में प्रदूषण बढ़ता जा रहा है इसे कम किया जा सकता है। क्या इसको इस नजरिए से देखें?
बिल्कुल, इसमें कोई दो राय नहीं है, क्योंकि पेड़ कटेंगे तो पेड़ कटने से जो पर्यावरण जो खराब हो रहा है, जो पोल्यूशन हो रहा है, वो कैसे ठीक होगा। तो कहीं ना कहीं जरिया वही है, पेड़ अगर ज्यादा संख्या के अंदर रहेंगे तो कहीं ना कहीं मौसम ठीक रहेगा और यही कहने की एक कोशिश है। तो एक केवल कार्ड नहीं, और भी बहुत सारी ऐसी चीजें हैं।